51 mm मोटर का फायरिंग मैकेनिज्म की चाल। तो चलिए शुरू करते हैं फायरिंग मैकेनिज्म के हिस्से पुर्जों से। Sear, sear lip, cocking lug, striker, striker spring, firing pin hole, firing pin, returner spring, sear housing, firing lever और बेस। फायरिंग मैकेनिज्म की चाल शुरू करते हैं। फायरिंग लीवर को नीचे की ओर दबाने से सीयर असेंबली अपने स्पिंडल पर घूमता है। सीयर लिप जिसका लगाव स्ट्राइकर बॉडी के कॉकिंग लग से होता है, उसके बरखिलाफ घूमता है। सीयर लिप स्ट्राइकर बॉडी को पीछे की तरफ ढकेलता है, जिससे स्ट्राइकर स्प्रिंग सिकुड़ जाता है। सीयर 36 डिग्री घूमने के बाद सीयर लिप कॉकिंग लग से जुदा हो जाता है और स्ट्राइकर आज़ाद हो जाता है। स्ट्राइकर स्प्रिंग अब अपना तनाव को कम करता है और स्ट्राइकर को आगे ढकेलता है। स्ट्राइकर पीछे से फायरिंग पिन पर ठोकर मारता है। फायरिंग पिन अपने होल से बाहर निकलता है और बॉम्ब के परकुशन कैप पर ठोकर मारता है। बॉम्ब फायर होने के बाद फायरिंग पिन रिटर्न स्प्रिंग की ताकत से वापस फायरिंग पिन होल में दाखिल हो जाता है। फायरिंग लीवर को छोड़ने पर सीयर कॉकिंग लग में सवार हो जाता है और मोटर दोबारा फायर के लिए तैयार हो जाता है। तो ये था 51 mm मोटर का फायरिंग मैकेनिज्म का चाल। धन्यवाद। जय हिंद।